Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं क्लास सेवन्थ का ही चैप्टर नंबर एट, आज़ादी से पूर्व राजस्थान में सामाजिक शैक्षणिक सुधार। तो इससे पहले के चैप्टर यदि आपने नहीं देखे हैं तो उनको देखिएगा। राजस्थान का जीके जो है वो आपके 1st grade 2nd grade में लगा हुआ है, तो वहाँ आपके लिए ये चैप्टर्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि आज़ादी से पहले राजस्थान में कौन-कौन से सामाजिक सुधार किए गए और कौन-कौन से शैक्षणिक सुधार किए गए और किन लोगों के द्वारा किए गए। आखा तीज, जिसे हम अक्षय तृतीया भी कहते हैं, इस पर हुए विवाह की खबर पढ़कर जूही ने इसका कारण अपनी माँ से पूछा कि इस दिन विवाह क्यों होते हैं। तो माँ ने जवाब दिया कि हमारे रीति रिवाजों और परंपराओं का हिस्सा रहा है ये, पर धीरे-धीरे इसमें जो है बदलाव हुए और लोगों की समझ इस दिशा में बननी शुरू हुई। बाल विवाह, जाति प्रथा, सती प्रथा, कन्यावध और दास प्रथा, इस तरीके की प्रथाएँ जो हमारे समाज में पहले प्रचलित थीं और धीरे-धीरे इनमें बदलाव भी हुए और इन पर रोक लगाई गई। प्राचीन काल में समाज में वर्ण व्यवस्था पर आधारित जातिगत स्वरूप विद्यमान था, जो श्रम और कार्य विभाजन पर आधारित था। जो इंसान जैसा कार्य करता था उसे उस कैटेगरी में रख दिया जाता था, ठीक है, यानी उसे उस कैटेगरी में माना जाता था, यानी सकारात्मक व्यवस्था थी। धीरे-धीरे इसका स्वरूप जो है वो बदल गया और जो वर्ण व्यवस्था थी वो किस पर आधारित हो गई, जन्म पर आधारित हो गई। इसमें धीरे-धीरे नकारात्मक का समावेश भी हुआ। हम जानते हैं कि समाज का व्यक्ति के जीवन पर सीधा प्रभाव पड़ता है। चूँकि सकारात्मक व्यवस्था मस्तिष्क को खुलापन देती है और नकारात्मक कई विकृतियों को जन्म देती है, इसीलिए हमेशा अपने को क्या रखना चाहिए, हमेशा सकारात्मक रखना चाहिए। उस समय विवाह संस्था सामाजिक व्यवस्था का एक मजबूत रूप बनी हुई थी। इसी के चलते कुछ परंपराओं और मान्यताओं का सही रूप प्रासंगिकता नहीं बनाए रख सका और इसके विकृत रूप ने समाज में अनेक समस्याओं को जन्म दिया। बाल विवाह, सती प्रथा, जाति प्रथा, कन्यावध, दास प्रथा ऐसी कुरीतियाँ जो समाज में फैल गईं। तत्कालीन समाज सुधारकों ने ब्रिटिश सरकार के प्रयासों से इन्हें दूर करने की दिशा में कार्य किया। तो कुछ जो इस तरीके की कुरीतियाँ हमारे समाज में पहले से व्याप्त थीं और जैसे कि बाल विवाह हो गया, यानी छोटी जो बच्चे होते हैं उनके विवाह कर दिया जाता था। सती प्रथा, या कोई भी अगर स्त्री उसका पति जो है वह यदि मर जाता था तो उसे भी उसके साथ सती कर दिया जाता था, ठीक है। और जाति प्रथा जो है, ये जो कुरीतियाँ हैं ये सामने आई और जो छोटी जात का होता था उसे बुरी दृष्टि से देखा जाता था। कन्या वध यानी कन्या अगर पैदा हो गई है तो उसे पैदा होते ही उसका वध कर दिया जाता था और इसके अलावा दास प्रथा भी प्रचलित थी। तो ऐसी जो चीजें हमारे समाज में फैल गई जो कि नकारात्मकता को सामने ला रही थी। सामाजिक सुधार, तो इनके लिए सामाजिक सुधार जो हैं वो किए गए। राजस्थान में सन 1818 से 1947 तक ब्रिटिश शासन का प्रभाव रहा। ब्रिटिश सरकार भी इन सभी मुद्दों को अपनी अहस्तक्षेप की नीति के चलते सीधे जनता के सामाजिक और धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं कर सकती थी। तो देखिए, राजस्थान में 1818 से लेकर और 1947 तक ब्रिटिश शासन रहा था और यहाँ पर ब्रिटिश सरकार जो है इन सभी मुद्दों को अपनी अहस्तक्षेप की नीति के चलते सीधे जनता से सामाजिक और धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं कर सकती थी, क्योंकि कुछ नीतियाँ जो बनाई गई थी जिसमें कहा गया था कि ब्रिटिश सरकार जो है वह राजस्थान में जो रियासतें थी वहाँ पर हस्तक्षेप नहीं कर सकती थी, ठीक है। इसलिए पहले आवश्यक सुधारों से जुड़े महत्वपूर्ण पक्ष जैसे शिक्षा को लेकर सामाजिक सुधार के क्षेत्र में कार्य करने का प्रयास किया गया। स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती के प्रयास राजस्थान के लिए बेहद महत्वपूर्ण रहे। रियासत काल में राजपुताना के विभिन्न शासकों ने भी सामाजिक कुरीतियों को दूर करने का प्रयास किया। तो यहाँ तक तो आप लोगों के नोट करने के लिए कुछ भी नहीं है। फर्स्ट देखिए, सती प्रथा उन्मूलन। तो देखिए, समाज में जो कुरीतियाँ चल रही थी इनको जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए महापुरुष जो हैं वो यहाँ आते हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती जैसे और उसके अलावा स्वामी विवेकानंद जैसे जो हैं ये आते हैं, जो कि राजस्थान के लिए बेहद जो है महत्वपूर्ण रहते हैं। सती प्रथा राजस्थान के कुछ क्षेत्रों में प्रचलित थी। मध्यकाल में मोहम्मद बिन तुगलक और अकबर, इन्होंने भी इस प्रथा को रोकने के प्रयास किए थे। ब्रिटिश काल में राजा राम मोहन राय के प्रयासों से अठारह में कानून बना लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा, ठीक है, और सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया। अब ये लाइन जो है वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना है कि सती प्रथा उन्मूलन अठारह में राजा राम मोहन राय के प्रयासों से इसे गैर कानूनी घोषित किया गया था। किसने किया था? यहाँ कानून जो है वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा बनाया गया था। और सबसे पहले जयपुर राज्य में जयपुर संरक्षक समिति के प्रयासों से सती प्रथा निषेध कानून पारित किया। इसके बाद कोटा, जयपुर, मेवाड़ में भी सती प्रथा उन्मूलन हेतु कानून बनाए गए। अब इस पैराग्राफ में जो है इंपॉर्टेंट दो लाइनें हैं। राजा राम मोहन राय के प्रयास से प्रेरित होकर अठारह में कानून बनाया लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने और सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया और राजस्थान में सबसे पहले जयपुर राज्य में ये कानून पारित हुआ।
नेक्स्ट है कन्यावध प्रतिबंध। राजस्थान में सबसे पहले कोटा राज्य में कन्यावध को गैर कानूनी घोषित किया गया। इसके बाद बीकानेर, जोधपुर, जयपुर, उदयपुर, अलवर इन राज्यों में भी इस प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया। तो इतना ही याद रखिएगा कि कन्यावध प्रतिबंध राजस्थान में सबसे पहले कहाँ हुआ? कोटा राज्य में। बाल विवाह एवं अनमेल विवाह निषेध कानून, यानी छोटे बच्चियों का विवाह या छोटे बच्चों का विवाह कर देना, या फिर बेमेल यानी कि कोई बुजुर्ग प्राणी है और उसके साथ छोटे कन्या का विवाह कर देना, तो इस पर भी कानून बना। कम उम्र की कन्याओं का उनसे अधिक अवस्था के पुरुष से विवाह करना, अनमेल विवाह तथा अवयस्क बालक बालिकाओं का विवाह कर देना, दोनों ही कुप्रथाएँ समाज में प्रचलन में थी। इससे बालक बालिकाओं के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ता था। तो देखिए, जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी मानसिकता अलग होती है और बड़ों की अलग होती है। तो यदि बेमेल विवाह कर दिया जाए, यानी कि बहुत अधिक उम्र का पुरुष हो और कम उम्र की बच्ची हो, उसके साथ विवाह हो जाता है, तो कहीं से भी मेल नहीं खाता है और इस वजह से उनके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य इन दोनों पर ही गलत प्रभाव पड़ता है, जो कि प्रगतिशील समाज के लिए उपयुक्त नहीं है। राष्ट्रीय स्तर पर अनमेल एवं बाल विवाह जैसी कुप्रथाओं को रोकने के लिए समाज सुधारक दयानंद सरस्वती ने आवाज उठाई और 10 दिसंबर 1903 में अलवर रियासत ने बाल विवाह और अनमेल विवाह निषेध कानून बनाया। किसने बनाया बाल विवाह निषेध कानून? अलवर रियासत ने। कब बनाया? 1903 ईस्वी में। नेक्स्ट देखिए, दास प्रथा उन्मूलन। भारत में दास प्रथा प्राचीन काल से ही अस्तित्व में रही है। जो भी अमीर वर्ग था, जो भी उच्च वर्ग था या फिर जो भी अच्छे कुल का था, तो वो क्या करता था, अपने अंडर में दासों को रखता था, कमजोर लोगों को रखता था और उन पर जुल्म करता था। तो राजस्थान भी इससे अछूता नहीं रहा। मुगलों के आगमन के बाद इस प्रथा को और बढ़ावा मिला। दासों की संख्या के आधार पर कुल और परिवारों की प्रतिष्ठा एवं उच्चता का आकलन होने लगा था। यानी जिनके पास ज्यादा दास होंगे तो वो तो बहुत ही अच्छे कुल का है, ठीक है, और जिनके पास दास कम है तो ज्यादा वो अच्छा नहीं माना जाता था। तो ज्यादा से ज्यादा दास होना ये शासकों की प्रथा बन गई थी। ये शासक सामंतों और धनिकों के यहाँ सेवा शुश्रूषा के लिए रहते थे। इनकी सामाजिक स्थिति अच्छी नहीं थी। इस प्रथा को चाकर या हाली के रूप में भी समझा जा सकता है। इसे समाप्त करने हेतु अंग्रेजों द्वारा 1833 ईस्वी में चार्टर अधिनियम जो है इसके द्वारा समाप्त किया गया था। ठीक है, तो दास प्रथा यानी जिस तरीके से एक नौकर जो है वह रखा जाता है और उसे जो है अपनी मर्जी से जो है इतना वेतन या इतना रुपए जो है उसको दिया जाता है जितना शासक का मन करता है। यानी दास जो यदि पूरे दिन जो है काम करता है उसके अकॉर्डिंग उसे पैसा नहीं मिलता, उसका शोषण होता है। तो इसका उन्मूलन जो है वो 1833 में चार्टर अधिनियम द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखिए डायन प्रथा निर्मूलन। राजस्थान में कुछ जातियों में स्त्रियों पर डाकन होने का आरोप लगाकर उन्हें मार डालने की कुप्रथा व्याप्त थी। तो ये कुछ जातियाँ थी राजस्थान में, हालाँकि पूरे देश में ही कुछ जातियाँ देखी गई जो कि स्त्रियों पर क्या करती थी, आरोप लगाती थी कि ये क्या है, डाकन है, ठीक है, और ये क्या करेगी, ये पूरे घर को ही खा जाएगी। इस तरीके का आरोप जो है उस पर लगाया जाता था। तो आसपास के जो लोग होते थे क्या करते थे, उसे मार डालते थे। यह अंधविश्वास पर आधारित था। मेवाड़ कोटा राज्यों में इस प्रथा का प्रचलन अधिक था। पूछा जा सकता है कि डाकन प्रथा जो है वो कहाँ पर अधिक प्रचलित थी, तो राजस्थान में मेवाड़ और कोटा में प्रचलित थी। अठारह में अठारह में डाकन प्रथा की जानकारी जो है मिलने पर AGG Rajputana, agent to governor general, इसने इस अमानवीय प्रथा को प्रतिबंधित करने हेतु कानून बनाने के लिए रियासतों के शासकों पर दबाव डाला। कुछ रियासतों द्वारा इस प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। तो राजस्थान में जो अंग्रेजों के द्वारा नियुक्त एजीजी था, उसने जब जाना इस चीज को कि ऐसी जो प्रथा जो है वो यहाँ पर चल रही है, तो उन्होंने रियासतों के शासकों पर दबाव डाला और इस प्रथा को बंद करवाया। नेक्स्ट देखिए शैक्षणिक सुधार। अब हमने सामाजिक सुधार जो है वो देखे कि सती प्रथा उन्मूलन किया गया, जो कि कब किया गया, अठारह में, जहाँ पर कानून जो है लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो है उनके द्वारा बनाया गया था और यहाँ राजा राममोहन राय जो है वो प्रयास करते हैं, ठीक है। और उसके बाद कन्यावध जो प्रतिबंध है सबसे पहले राजस्थान में कोटा में लगता है और बाल विवाह जो है वह कहाँ पर, अलवर रियासत में लगाया जाता है, ठीक है। दास प्रथा उन्मूलन भी हमने देखा कि एक चार्टर अधिनियम जो है वो उसके द्वारा इसे समाप्त किया गया था दास प्रथा को 1833 ईस्वी में, और वहीं डाकन प्रथा जो है अठारह ईस्वी में समाप्त की गई थी। अब देखेंगे हम कुछ शैक्षणिक सुधार जो है वह भी किए गए। भारतीय समाज में प्राचीन काल से ही शिक्षा का महत्व रहा है। प्राचीन काल में शिक्षा के मुख्य केंद्र घरेलू शिक्षा रही है, घर में शिक्षा दी जाती थी, गुरुकुल रहा है, विद्या आश्रम, उपाश्रय, पाठशाला, मकतब और मदरसे, मठ आदि रहे हैं। परिवार प्राथमिक और व्यावसायिक शिक्षा के प्रमुख केंद्र होते थे। तो परिवार में ही जो शिक्षा है वह दी जाती थी प्राचीन काल में, गुरुकुल में भी दी जाती थी। राजपुताना में भी शिक्षा विभिन्न कालक्रमों से गुजरी। ब्रिटिश साम्राज्य ने 19वीं शताब्दी से पहले की शिक्षा को देसी शिक्षा इंडिजीनियस एजुकेशन से संबोधित किया। इसके बाद की शिक्षा को अंग्रेज़ी शिक्षा, पाश्चात्य शिक्षा या आधुनिक शिक्षा के नाम से संबोधित किया गया, ठीक है? इस प्रकार 19वीं शताब्दी में एक और शिक्षा का पारंपरिक स्वरूप नज़र आता है और दूसरी ओर अंग्रेज़ी शिक्षा का प्रभाव नज़र आता है। तो कहते तो हैं कि अंग्रेज़ों के द्वारा है जो कि बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था हमारे देश को, लेकिन हर चीज़ के नेगेटिव पहलू हैं तो पॉजिटिव भी होते हैं। तो अंग्रेज़ों के द्वारा ही ये जो हम पढ़ते हैं अंग्रेज़ी तो उनके द्वारा ही लाई गई थी। तो एक तरफ़ तो पारंपरिक जो है स्वरूप नज़र आता था शिक्षा का उन्नीसवीं शताब्दी में और दूसरी तरफ़ अंग्रेज़ी शिक्षा का प्रभाव। 1819 में आधुनिक शिक्षा का स्कूल जो है वह अजमेर में सबसे पहले खुला। इसके बाद पुष्कर में, भिनाय और केकड़ी में भी स्कूल खोले गए, लेकिन लोगों द्वारा ईसाई धर्म की दी जाने वाली शिक्षा का विरोध किया गया। लोगों को ये लगने लगा कि हमारा धर्म जो है वो भ्रष्ट किया जा रहा है, हमें जो है ईसाई धर्म की शिक्षा दी जा रही है, तो लोगों ने इसका विरोध करना प्रारंभ कर दिया। परिणाम स्वरूप ये सभी स्कूल जो है वो बंद कर दिए गए। 1835 में अंग्रेज़ी भाषा राजकीय भाषा बन गई। पूछा जा सकता है एग्ज़ाम में कि राजकीय भाषा जो है कब बनी थी अंग्रेज़ी भाषा? 1835 ईस्वी में। अतः अंग्रेज़ी शिक्षा प्रणाली का महत्व बढ़ा। फलस्वरूप रियासतों में आधुनिक शिक्षा प्रणाली को अपनाने वाले स्कूल अब फिर खुलने लगे। 19वीं सदी के अंत तक जैसलमेर को छोड़कर राजपुताना की सभी रियासतों में शिक्षण संस्थाएँ प्रारंभ हो चुकी थी। प्राथमिक स्कूल और मिडिल स्कूल क्रमोन्नत होकर हाई स्कूल बने। इनमें सबसे पहले अजमेर का सरकारी स्कूल अठारह सौ इक्यावन में हाई स्कूल बना, ठीक है। सबसे पहले हाई स्कूल जो है वो कहाँ खोला गया? अजमेर में खोला गया। रियासतों में हाई स्कूल कक्षाओं की पढ़ाई जो है वो प्रारंभ हुई, ठीक है। सबसे पहले जो है ये पूछा जा सकता है अजमेर का हाई स्कूल। राजपूत शासकों, रियासतों के शासकों, राजकुमारों, सामंतों के पुत्रों के लिए अंग्रेज़ी शिक्षा का पृथक प्रबंधन करने के उद्देश्य से 1872 में वायसराय लॉर्ड मेयो के नाम से अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना हुई। तो यहाँ पर कौन आते थे? यहाँ पर रियासतों के जो राजपूत शासक जो थे, इनके जो पुत्र होते थे, ये english पढ़ने के लिए यहाँ आते थे। तो सबसे पहले अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई? लॉर्ड मेयो के द्वारा, ठीक है, जिसका प्रथम सत्र 1875 से 76 में प्रारंभ हुआ। पंडित जनार्दन राय नागर ने सभी के लिए शिक्षा के उद्देश्य से 21 अगस्त 1947 में राजस्थान विद्यापीठ संस्था की स्थापना की। किसने की? पंडित जनार्दन राय नागर ने, कि सभी को शिक्षा जो है वह मिल सके। इसके लिए उन्होंने 1937 में राजस्थान विद्यापीठ संस्था की स्थापना की।
तो ये कुछ हमने सामाजिक सुधार और कुछ हमने शैक्षणिक सुधार जो है वह देखे। नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ महिला शिक्षा से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए आप लोग इनको पढ़िएगा, दोबारा से वीडियो देखिएगा, चीज़ों को समझिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.